अमबाला के बराडा में इस बार भी विश्व का सबसे उचा रावन का पुतला जलाया जाएगा रावन के पुतले की उचाई 210 फीट है और इसमें इको फ्रेंडली पठाके लगाए गए हैं पुतले का देहन remote control से होगा पुतले को बनाने में 6 महिने का समय लगता है और 25 लाग से जादा की लागत से इस पुतले को तयार किया गया है शिरी राम लीला क्लब बराडा द्वारा तयार किया गया रावन का पुतला 210 फीट का है और इस पुतले की कई खासियत है इस पुतले को बनाने में जितनी मेहनत करनी पड़ती है उतनी ही मशक्कत इसे खड़ा करने में भी लगती है 31 सालों से कलब के सदसे इस पुतले को बनाते आ रहे हैं और लगबग छे महीने का वक्त इसको बनाने में लगया है और साथ सतर हमारे कलब के कलाखारों की टीम इसमें लगी रही जो शिफ्ट वाइज डे एंड नाइट काम करके उन्होंने इस रावण के पुतले को त्यार किया है और लगबग पच्छीस लाख रुपए की लागत इस पे इसके निर्मान कारिया के बीच में खर्च होती है जो हमारे कुछ कलब के मेमरों दुवारा और हमारे दुवारा ही की जाती है और इसमें जो हम आतिसवाजी यूज करते हैं वो एको फ्रेंडली आतिसवाजी यूज क करते हैं जो बहुत कम मात्रमें परदूसन फैलाती है और वो स्पेशल सीवागासी से ओर्डर पर मंगाया जाता है उसको वही इसके बीच में एको फ्रेंडली जो क्रेकर्स हैं और अतिसवाजी यूज की जाती है वातावरान को द्यान में रखके भी किसी परकार से दूसी इतना इसको करने पाए इसका जो देहन है वो रिमोट कंट्रोल के दवारा जो हमारे मुख्याती थी होते हैं चीफ गेस्ट हमारे जो दिशारे वाले रोज होते हैं वो रिमोट कंट्रोल के बटन से इसको अगनी के आवाल ले करते हैं अलग-अलग फंक्शन इसमें फिट क इस जी एस्टी का असर इस रावन के पुतले पर भी पड़ा है इसको बनाने में आने वाला खर्च इस बार काफी बढ़ गया है हर सामान पर 12 से 18 प्रतिशत तक GST देना पड़ेगा रावन के पुतले को खड़ा कर दिया गया है और इसे देखने के लिए लोग दूर दराल से यहां पहुंच भी रहे हैं लोग यहां रावन के पुतले के साथ तस्वीरें खिचवा रहे हैं ताकि सोशल मीडिया पर पुतले की उचाई उन्हें यहां तक खीच लाई है इसलिए वे उसे देखने के लिए खुद को रोक नहीं सके